भाई पोको डर गया हमसे, आ गया रिप्लाई। अब होगा poco x2 का कैमरा बिल्कुल फिक्स। जिंदगी से कुछ पाने के लिए जिंदगी से ही लड़ना पड़ता है, जिंदगी से कुछ पाने के लिए जिंदगी से ही लड़ना पड़ता है। और अगर तुम्हें तुम्हारा हक नहीं मिलता तो कुछ खोना नहीं, कुछ करना पड़ता है। तो दोस्तों मेरा नाम है रोहित और आप देख रहे हैं YTR tech. तो कमेंट करके नीचे जरूर बताइएगा आपके poco x2 का कैमरा अच्छी तरह से काम कर रहा है या नहीं, या डेड हो चुका है। तो यार आपको मालूम होगा poco x2 के कैमरे में प्रॉब्लम आ रही है, काफ़ी सारे यूज़र का कैमरा जो है वो डेड हो चुका है। तो हमने एक ट्वीट किया था, वीडियो भी बनाई थी, तो आप सभी ने बहुत सारा सपोर्ट किया, बहुत सारे यूट्यूबर्स ने जो है वीडियोस बनाई और आप सभी ने सपोर्ट किया। तो फाइनली जो है तो आज ऑफिशियल रिस्पॉन्स पोको से आया है। तो यहाँ पर आपको मैं सारी इंफॉर्मेशन देने वाला हूँ, अगर आपका बैक कैमरा ख़राब हो चुका है आप इसे कैसे ठीक करवा सकते हैं। तो पसंद आएगी वीडियो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ ऑफिशियल ट्वीट। तो ये है ऑफिशियल ट्वीट, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप खुद भी जाकर देख सकते हैं। तो बहुत सारे स्टेप्स हैं यहाँ पर और बहुत सारी रिप्लाईज हैं, तो आप उन्हें भी पढ़ सकते हैं। तो पहले तो यहाँ पर इन्होंने क्या सजेस्ट किया है, तो यहाँ पर पहले तो कोई फ़ायदा तो इसका है नहीं, तो आपने सिंपली क्या करना है, सेटिंग्स में जाना है, उसके बाद आपने यहाँ पर ऐप्स में जाना है और यहाँ पर मैनेज ऐप्स में जाना है और यहाँ पर आपने कैमरे को ढूंढ लेना है। तो यहाँ पर कैमरा ढूंढ लीजिए CAM। तो यहाँ पर आपने जो है नीचे आकर ये क्लियर डेटा करके अपने फ़ोन को रीबूट करना है एक बार। अगर ठीक हो जाता है तो ठीक है, नहीं होता है तो, तो ख़राबी है। तो ये हमें बच्चा समझते हैं कि हमें ये पता ही नहीं है। चलिए जो भी है इनके स्टेप्स हैं तो हम फॉलो करने पड़ेंगे हमें, क्योंकि अगर अदरवाइज़ ये बोलेंगे यार आपने स्टेप्स तो फॉलो किए ही नहीं। तो ये तो हो गया दोस्तों इनका। तो अब यहाँ पर सेकंड स्टेप क्या है, अगर आपका डिवाइस जो है अभी भी ख़राब है, यानी कि बैक कैमरा काम नहीं कर रहा है, तो यहाँ पर अब जो दूसरा स्टेप है वो है first report it on your service and feedback app and upload the device logs under the camera section. Service and feedback app is part of the every Poco X2 device and you should be able to find it in your app drawer. उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर once reported you can approach Poco India support or the nearest service center with the feedback ID generated by the service and feedback app. Please take an appointment before visiting the service center according to COVID-19 guideline.
तो यहाँ पर थर्ड इंस्ट्रक्शन क्या है, our service centre have all the instruction and all the. तो इन्होंने यहाँ पर बता दिया कि हमने उसे उन्हें जो है सब कुछ बता दिया है, उन्हें सब कुछ पता है, उन्हें क्या करना है। तो यहाँ पर एक और पॉइंट है, we have come across of small set of consumer trying to brick the camera and pursuing so our service centre employee into giving them a free replacement phone. तो यहाँ पर ये ब्लेम कर रहे हैं कुछ कंज्यूमर को, uh, हम ही लोगों को कर रहे हैं कि आपने इंटेंशनली यानी कि जानबूझ के अपना कैमरा ख़राब किया है और अब आप नया फ़ोन मांग रहे हैं। तो इसे छोड़िए, अब ये तो ब्लेम करेंगे ही क्योंकि अपनी गलती तो इन्होंने माननी है नहीं। तो अब यहाँ पर आपने क्या करना है, तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, फोकस कर लेते हैं। तो अब आपने क्या करना है, अब आपने जाना है ऐप ड्रॉ में, तो आपको सर्विस एंड फीडबैक की ऐप यहाँ पर मिलेगी। तो यहाँ से ऐसे ओपन होगी, तो यहाँ पर आपने अग्री कर देना है। उसके बाद आप देखेंगे कुछ इस प्रकार का लॉग मिलेगा। तो यहाँ पर आपने ऊपर जाना है यहाँ पर, और आपने जनरेट लॉग्स पे जाना है। तो यहाँ पर कुछ आपको ऑप्शंस मिलेंगी। तो यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर सेंसर पे आप क्लिक कर दीजिए, क्योंकि यहाँ पर कैमरा ऑप्शन अभी आई नहीं है। तो कैमरा पे आपने यानी कि इस सेंसर पे कर देना है and go to home screen. तो यहाँ पर आप ऊपर देखेंगे अब जो है यहाँ पर लॉग जो है वो जनरेटिंग लॉग आप देखेंगे ऊपर, तो थोड़ा सा टाइम यहाँ पर लग जाएगा। तो इसे जो है जनरेट होने देते हैं, तो थोड़ा सा टाइम लगेगा, तो मैं फास्ट फॉरवर्ड करता हूँ। तो यहाँ पर आप देखेंगे ये जो है कंप्लीट हो गया है। तो यहाँ पर अब आपने आना है फिनिश एंड अपलोड। तो यहाँ पर आपको कुछ इस प्रकार का जो है वो इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो अब आपने क्या करना है यार, अगर आपका कैमरा काम नहीं कर रहा है तो यहाँ पर आप जो है एक वीडियो रिकॉर्डिंग, स्क्रीन रिकॉर्डिंग ले लीजिए, कोई स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि आप उन्हें दिखा सकें। ऐसे ले लीजिए कोई भी स्क्रीनशॉट ताकि कैमरा जो है काम नहीं कर रहा, तो आपने ऐसे ले लेना है। और उसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर आपने क्या करना है, तो यहाँ पर ये जो आज इमेज, तो आप कुछ भी इमेज यहाँ पर जो है वो सेलेक्ट कर सकते हैं जो भी हमने ली थी। अभी आप देखेंगे यहाँ पर ये वाली, तो आप इसे पिक कर लीजिए, ओके। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ऐसा। उसके बाद ये जो है वो अब आपने क्या करना है, यहाँ पर कैमरा कर देना है, तो कैमरा ऐड हो जाता है। तो यहाँ पर आप देखेंगे ये जो है एवरी टाइम, क्योंकि हमेशा ही प्रॉब्लम आती है, और यहाँ पर टाइम कब से ये प्रॉब्लम चल रही है तो आप यहाँ पर जो है बता सकते हैं कब आपको प्रॉब्लम आई थी। और आ, आपको यहाँ पर अपना जो है नंबर या फ़ोन नंबर देना है, कुछ भी दे दीजिए। तो यहाँ पर मैंने ये दे दिया है। उसके बाद ऐड लॉग, तो यहाँ पर ऐसे करके डिस्क्राइब द इशू फर्स्ट. तो यहाँ पर अब आपने क्या करना है, तो यहाँ पर अब आपने कर देना है कि camera not working with new update, ऐसा लिख दीजिए।
in March, तो ये लिख दीजिए यहाँ पर, तो ये ऐसा आ जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं और आपने यहाँ पर इसे सेंड कर देना है। तो यहाँ पर ये अग्री करेगा, तो ये आप कर लीजिए अग्री। तो यहाँ पर अब जो है ये सेंड करेगा, तो थोड़ा सा वेट कीजिए। तो यहाँ पर आप देखेंगे ये जो है वो अब सेंड हो चुका है। तो यहाँ पर आप देखेंगे ये 510 समथिंग ये जो है अब आपकी आईडी है, तो आपने इसे कॉपी कर लीजिए, कहीं पे भी रख लीजिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको रिप्लाई भी आ सकता है कुछ, पर यहाँ पर जो लिखा गया है आप देखेंगे कि आप देखेंगे once reported you can approach Poco India support and और a nearest service center with the feedback ID generated by your service and feedback. तो ये जो आईडी है, तो यहाँ पर ये जो आईडी बनी है, तो आप अपने नियरेस्ट सर्विस सेंटर से जो है कांटेक्ट कर लीजिए ये आईडी देकर, तो होपफुली आप अपॉइंटमेंट बुक कर पाएंगे, तो आपका फ़ोन जो है वो ठीक हो जाएगा। ये सारी इंफॉर्मेशन थी दोस्तों यहाँ पर इस poco x2 के कैमरा इशू के बारे में। तो ये आज के लिए बस इतना ही।